हेलो दोस्तों, welcome back to my channel and मैं हूं आपकी दोस्त दीपा। दोस्तों, भगवान शंकर की पूजा करने से वो शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। सभी देवताओं में से सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता भगवान शंकर ही होते हैं। ब्रह्मांड में जितने भी जीव हैं, चाहे वो देवता हो या फिर दानव हो, सभी भगवान शंकर की आराधना करते ही हैं। दोस्तों, सावन महीना भगवान शंकर को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। सावन महीने के सभी दिनों में भगवान शंकर की पूजा की जाती है। इसके अलावा सोमवार का दिन भी भगवान शंकर को बहुत पसंद होता है और इस समय आप जो भी आराधना करते हैं, आप भगवान की सच्चे मन से पूजा करते हैं और कोई चीज़ मांगते हैं तो भगवान शंकर उसे अवश्य देते हैं। दोस्तों, इन दिनों में अगर सच्चे मन से आराधना की जाती है तो भगवान आपकी सभी मनोकामना को पूरा करते हैं। अगर सोमवार के दिन एक वस्तु आप उठाकर लाते हैं शिवलिंग से तो आपको पुत्र की प्राप्ति होती है और निसंतानों को संतान की प्राप्ति होती है। वैसे तो भगवान शंकर को प्रसन्न करना बहुत ही सरल होता है। सावन में आप यदि सोमवार के दिन ये उपाय करते हैं तो आपको मन चाहा वरदान मिलता है। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी छल कपट नहीं है, आपको किसी और से द्वेष नहीं है, तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होती है। इस दिन आपको आटे के दिए बनाने हैं। आटे का एक दीपक बना लें और एक लोटे में आपको गंगा जल लेना है। अगर आपके पास गंगा जल नहीं है तो आप साफ पानी ले सकते हैं। उसके बाद आप किसी भी कलर का फूल ले लें। वैसे भगवान शंकर को सफ़ेद कलर का फूल बहुत पसंद होता है, तो अगर आपके पास सफ़ेद फूल है तो वो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो किसी भी कलर का फूल आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको 11 बेलपत्र लेने हैं। 11 बेलपत्र आपके पास नहीं है तो चढ़ाकर उसे धो लें और उसके बाद दोबारा उसे अर्पित करें। बेलपत्र कभी भी अशुद्ध नहीं होता है। किसी भी चढ़ाए हुए बेलपत्र को आप धोकर दोबारा भी शंकर जी पर चढ़ा सकते हैं। अगर आप मंदिर जाते हैं तो वहाँ पर सबसे पहले आपको गणेश जी पर जल अर्पित करना है, उनको पुष्प अर्पित करना है। इसके बाद आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है और उसके बाद पुष्प चढ़ाना है। उसके बाद आपको बेलपत्र चढ़ाना है और आपने जो आटे का दीपक बनाया है उसे भी भगवान शंकर जी के पास प्रज्वलित करना है। इसके बाद आपको अपना मन चाहा वरदान मांगना है, जो भी आपकी मनोकामना है आपको शंकर जी से मांगना है, पूरे श्रद्धा से, पूरे सच्चे भाव से। तो भगवान शंकर बहुत ही ज़्यादा दयालु होते हैं, जो आपकी हर वरदान, हर इच्छा को पूरा करने में बहुत ज़्यादा समर्थ होते हैं और वो आपकी इच्छा को पूरा भी करते हैं।
अब सोमवार के दिन आपको जो शिवलिंग से लाना है वो है एक बेलपत्र। दोस्तों आप जो बेलपत्र भगवान शंकर पर चढ़ाते हैं उसी बेलपत्र में से एक बेलपत्र आपको ले आना है। भगवान शंकर की तरफ कभी भी पीठ ना करें, उल्टे पांव आपको हाथ जोड़े हुए चौखट तक आना है, उसके बाद घर की ओर चले आना है। तो दोस्तों सबसे ज़रूरी चीज़ है आपको बेलपत्र शिव शंकर जी के मंदिर से लाना है और उसे अपने घर के मंदिर पर रख देना है। अगर आपके घर के मंदिर पर शिवलिंग है तो आप वहां पर इस बेलपत्र को चढ़ा दीजिए। इसके बाद जब रात होती है उस समय अगर आप सो रहे हैं तो भगवान शंकर जी से पूरे मन से, पूरे सच्चे भाव से अपने पुत्र प्राप्ति की इच्छा प्रकट करिए, अपनी मनोकामना उन्हें सुनाइए। उसके बाद उस बेलपत्र को अपने नाभि पर रखकर सो जाइए। सुबह आपको ये बेलपत्र किसी गमले में डाल देना है या फिर किसी भी पेड़ के नीचे आपको मिट्टी में दबा देना है। ये उपाय आपको हर सोमवार के दिन करना है। अगर आपके पास कोई मंदिर है, कोई घर के आसपास मंदिर है, वहाँ पर जाके आपको शिवलिंग पर ये बेलपत्र चढ़ाना है और एक बेलपत्र ले आ लेना है। ये उपाय बहुत ही जल्दी काम करता है दोस्तों। मेरे घर के पास एक महिला को एक पंडित जी ने, ज्योतिषी ने बताया था और इसका उपाय करने पर उन्हें बहुत ही जल्दी पुत्र की प्राप्ति हुई, इसलिए मैं आपके साथ ये उपाय शेयर कर रही हूँ। दोस्तों ये कोई अंधविश्वास नहीं है, ये आपकी श्रद्धा है और मन में जगाई हुई भावना है।